आपने झारखंड के जामताड़ा का नाम तो सुना ही होगा। वही जामताड़ा जो देश भर में साइबर ठगी के लिए कुख्यात है। कुख्यात भी इतना कि इसकी कहानी को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी उतार दिया गया। और जामताड़ा नाम से वेब सीरीज के दो सीजन रिलीज हो चुके हैं, काफी सफल हुए हैं। लेकिन अब राजस्थान को सावधान हो जाने की जरूरत है, क्योंकि राजस्थान में भी ऐसे गांव का खुलासा हुआ है जो जामताड़ा बनने की कगार पर हैं, लगभग आउटर सिग्नल पे हैं। वैसे तो ये खबर महाराष्ट्र से है, लेकिन इसके तार सीधे सीधे राजस्थान से जुड़े हैं। जब जांच पड़ताल हुई तो सामने आया कि एक दो अपराधी नहीं बल्कि राजस्थान का एक पूरा गांव ही साइबर ठगों से भरा हुआ है। अचंभे की बात यह है कि एक तरफ राजस्थान में ठगों के पूरे गांव का खुलासा हो चुका है, लेकिन राजस्थान की मेन स्ट्रीम मीडिया में इस बात की चर्चा नहीं है। हम आपको बताएंगे कि आखिर माजरा क्या है। एक शब्द होता है sextortion, जिसका मतलब है कि किसी की न्यूड क्लिप बनाकर उससे फिरौती मांगना। इंटरनेट के युग में साइबर ठगों का यह पसंदीदा पेशा बना हुआ है। ये ठग कम उम्र के बच्चों को जल्दी ही अपना शिकार बनाते हैं। इस तरह से ठगी का एक मामला महाराष्ट्र के पुणे में आया। पुणे के 19 साल के एक लड़के ने आत्महत्या कर ली। जब पुणे पुलिस ने मामले की जांच करी तो मालूम चला कि लड़का sextortion से परेशान था। sextortion का एक मामला राजस्थान के barmer जिले में भी एक दिन पहले सामने आया है। इससे साफ होता है कि राजस्थान में कुछ अलग तरह की आपराधिक खिचड़ियां पक रही है, जिसकी बू या जिसकी गंध अभी तक पुलिस को शिद्दत से महसूस नहीं हो रही। खैर, हम चलते हैं जामताड़ा जो बन रहा है राजस्थान में उस मुद्दे पे। पुणे सहित पूरे महाराष्ट्र में इस घटना ने सबको झकझोर कर रख दिया था। पुणे पुलिस जब केस की पड़ताल में जुटी तो पता चला कि इस घटना के आरोपी का नाम अनवर खान है, जो कि राजस्थान के alwar जिले के गोठरी गुरु गांव का रहने वाला है। अनवर खान मृतक को उसके अश्लील वीडियो इंटरनेट पर वायरल करने की धमकी देकर पैसे की मांग कर रहा था। पुणे पुलिस आरोपी की धरपकड़ करने जब alwar के उस गांव पहुंची तो अचानक ऐसा कुछ हुआ जिसकी पुलिस को उम्मीद नहीं थी। जब गांव वालों को पता चला कि पुलिस गांव में आई है तो पूरा गांव पुलिस पर हमलावर हो गया। बाद में सिविल यूनिफॉर्म में पहुंचकर पुलिस ने आरोपी अनवर खान को गिरफ्तार किया। पुणे पुलिस जब इस मामले की जांच में आगे बढ़ी तो हैरान करने वाले खुलासे सामने आए। पता चला कि पुणे ही नहीं बल्कि alwar का यह गांव देश में बहुत से sextortion के मामलों से जुड़ा हुआ है। इस गांव का हर युवा इस तरह की ब्लैकमेलिंग और साइबर ठगी का काम करता है। आरोपी अनवर खान इस पूरे गिरोह का सरगना है। पुलिस की जांच में खुलासे हुए कि इस गांव के युवाओं को ब्लैकमेलिंग और साइबर ठगी की ट्रेनिंग करवाने के लिए बाहर से एक्सपर्ट को भी बुलाया जाता है, ताकि इस गांव के युवा पूरी सफाई के साथ इस तरह के अपराध को अंजाम दे सकें। बीबीसी की ओर से खबर दिखाए जाने के बाद भी अभी तक राजस्थान का मीडिया चुप है, सरकार चुप है, पुलिस चुप है। thinq360 की टीम ने जब उस गांव के बारे में पता लगाया तो सामने आया कि गोथरी गुरु गांव राजस्थान की लक्ष्मणगढ़ तहसील में है। ये गांव मेवात क्षेत्र में आता है और मेवात में ऐसे बहुत से गांव हैं जो इस तरह की आपराधिक गतिविधियों का एक बड़ा केंद्र बन रहे हैं।
भरतपुर और alwar जिले की सीमा पर बसे गांवों का ये एक पूरा इलाका है जिसका पूरे देश में साइबर ठगी का एक बड़ा नेटवर्क है। इन गांवों के युवा जिन्हें इस उम्र में स्कूल या कॉलेज जाना चाहिए, लेकिन उन्हें भी इस तरह की आपराधिक गतिविधियों में शामिल होने के लिए प्रेरित किया जाता है। इन गांवों में अपराध करने के लिए इस तरह की यूनिटी है कि जब पुलिस किसी भी गांव में घुसती है तो पूरे गांव वाले मिलकर पुलिस का विरोध करते हैं और इस डर के चलते पुलिस भी अब इन गांवों में जाने से कतराती है। अब सवाल यह है कि आखिर मेवात क्षेत्र के लोगों के दिल से निकले कानून के भय का जिम्मेदार आखिर है कौन? वहां के युवा लगातार संगठित अपराधियों के संपर्क में आकर अपना भविष्य खराब कर रहे हैं, लेकिन इस क्षेत्र में सरकार और प्रशासन द्वारा कानून का इकबाल बुलंद करने अथवा अपराधियों पर अंकुश लगाने के प्रयास अभी तक शून्य नजर आते हैं। यह स्टोरी हमारे लिए लिखी है लोकेंद्र सिंह किलाणोत ने।